नमस्ते फ्रेंड्स, gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज आपको ये dahlia के प्लांट्स के बारे को दिखाऊंगी और इन्हीं के बारे में आज बातें होंगी कि इन्हें आ, कैसे लगाया जाए और कैसे मिट्टी इनकी बनाई जाए। और ये मैं जब लगाई थी प्लांट तो इस पर भी एक वीडियो है मेरी, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। और ये बड़े ही सुंदर प्लांट होते हैं विंटर सीजन के। और dahlia का जब प्लांट विंटर के गार्डन में जब खिल जाता है तो सारे फूल इसके आगे एकदम फीके पड़ जाते हैं। आप देखिए कितना ये बड़ा फूल हुआ है। और ये कभी-कभी दस दस इंच के भी खिल जाते हैं। मेरे यहाँ भी देखिए ये छः इंच का लगभग है और अभी आधा ही खिला है। पूरा प्लांट अभी देखिए आप, ये पूरी फ्लावरिंग अभी हुई नहीं है। तो और इसके साथ साथ आप ये भी प्लांट देखें, इसमें भी अभी फ्लावरिंग नहीं हुई है पूरी तरह से और इसमें भी अभी फ्लावरिंग नहीं हुई है। तो ये तीन चार प्लांट में ही मुँह खिलने लगे थे फ्लावर के, तो मैंने सोचा आपको दिखा भी दूं और इनकी केयर टिप्स भी बता दूं। अगर आप अभी तक अपने यहाँ dahlia का प्लांट नहीं लगा पाए हैं तो आप अभी भी समय है, नर्सरी में से इसको ला करके लगा सकते हैं। विंटर सीजन का सबसे अट्रैक्टिव अगर पौधा कहा जाए तो ये dahlia ही होता है। और जब भी ये गार्डन में लग जाता है, आप दो चार पौधे इसके लगा लेंगे तो आपके यहाँ इतने बड़े-बड़े फूल आएंगे कि सारा ध्यान आपका इन्हीं पर जाता है। इसको लगाने के लिए जब भी हम मिट्टी बनाएं तो उसमें एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद और एक हिस्सा उसमें बालू या रेत जिसको बोलते हैं वो आप तीनों मिला लें और उसमें एक मुट्ठी नीम खली भी मिला लिया करें, जिससे कि फंगस लगने का ख़तरा बिल्कुल नहीं रहता है। आपको जहाँ भी डर लगे कि इस प्लांट में फंगस ज़्यादा लग सकती है, क्योंकि इस प्लांट के dahlia का जो प्लांट है इसके नीचे ट्यूबर बनते हैं और वो ट्यूबर जैसे शकरकंदी होती है उस तरह के होते हैं, जैसे स्वीट पोटैटो वाइन होता है उसके नीचे शकरकंदी जैसा हम लोग खाते हैं तो वो वाले उसी तरह के लंबे लंबे बनते हैं, तो उनको भी गलने का ख़तरा रहता है। तो आप नीम खली एक मुट्ठी मिला लिया करिए पर गमले के हिसाब से, तो वो अच्छा रहता है और उसे किसी तरह का फंगस भी नहीं लगता है और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी उससे मिलते रहते हैं। तो आप जब भी गमले लगाएं तो उसको भी ज़रूर मिला लिया करें। और पॉट की साइज़ की बात की जाए तो इसको 10 इंच के गमले में लगाएं और एक ही प्लांट लगाएं। 10 इंच के गमले में केवल एक ही प्लांट लगाएं और अच्छी फ्लावरिंग करेगा, क्योंकि ये हैवी फीडर है और इसको बड़ी जगह चाहिए होती है। अब इसमें fertilizer की बात कर ली जाए तो इसके फूल बहुत बड़े आते हैं और लगातार फूल आते ही रहते हैं। जैसे आप फूल हटाएंगे फिर दूसरा फूल आने लगता है, तो आप ये हैवी फीडर ही माना जाता है। आप इसमें fertilizer भी अधिक दीजिए। तो fertilizer के लिए आप इसमें डीएपी भी दे सकते हैं अगर आप केमिकल fertilizer का इस्तेमाल करते हैं तो हर 10 दिन पे इसमें डीएपी के 10 से 15 दाने आप डाल दिया करेंगे, तो इससे फास्फोरस बहुत अच्छा मिलता है और जड़ों के विकास में बड़ा अच्छा होता है। तो मिट्टी में गमले की जो मिट्टी होती है उसमें जैसे जैसे जड़ें बढ़े बढ़ती हैं तो वो वाइट रूट बनती है उसमें और पत्ती वो खाना बनाती हैं और जिससे पत्तियों को और स्टेम को पोषण मिलता है और वो जल्दी जल्दी पौधे की ग्रोथ होती है। तो आप चाहें तो उसमें दस दिन में डीएपी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप सरसों कली खली का जो fertilizer हम लोग बनाते हैं, एक मुट्ठी सरसों खली आप भिगा लीजिए और दो दिन के लिए इसको छोड़ दीजिए और जब वो पूरी तरह से फर्मेंट हो जाए तो आप उसमें इतना पानी मिलाइए कि वो ट्रांसपेरेंट सा जब आप गिराएँ तो वो ट्रांसपेरेंट सा दिखने लगे। तो उस पानी का भी आप इस्तेमाल हर हफ्ते आप करिए तो इतना बढ़िया पत्तियाँ चमकदार होने लगती हैं क्योंकि वो थोड़ा एसिडिक भी होता है और बढ़िया सा एकदम प्लांट में काम करता है और सभी तरह के उसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो कि पौधों की बढ़वार के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। आपके पास अगर सरसों खली नहीं है तो आप गोबर की खाद को गोबर को ही एक दो मुट्ठी ले करके या वर्मी कंपोस्ट को ले करके ही आप पानी में डिज़ोल्व करके वो एक दिन छोड़ दीजिए और जब वो घुल जाए तो आ, उसमें थोड़ा और पानी मिला करके और सभी में एक एक मग लगभग एक एक लीटर के हिसाब से आप उसमें दे सकते हैं। एक मुट्ठी में दो तीन प्लांट का हो जाएगा रेशियो, उतना पानी बना लीजिए और उसी हिसाब से दे दीजिए। तो ये बड़ा अच्छा इसमें काम करता है। अब इसमें सनलाइट की बात की जाए तो पौधे को फुल सन में आप रखिए। पौधे की रिक्वायरमेंट सन की है और पूरे दिन की धूप में ये रहता है तो बहुत ही अच्छा ये प्लांट खिलता है। इसके जो फूल होते हैं वो उसके कलर वगैरह बहुत अच्छे आते हैं। जहाँ भी पूरे दिन की धूप आती हो आप इस प्लांट को वहीं प्लेस करिए। और इसके साथ ही साथ अब इसमें इंसेक्ट्स की बात कर ली जाए तो इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे कोई इंसेक्ट्स तो नहीं लगते हैं, फंगस लगने का ख़तरा रहता है इनकी जड़ों में, तो आप आपने उसके लिए नीम खली दे ही रखी है तो ज़्यादा उसका भी डर नहीं रहता है। इसके अलावा भी अगर कभी आपको पत्तियाँ सिकुड़ी सिकुड़ी सी लगें या जाले टाइप के लगें तो आप किसी भी इंसेक्टिसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। और वैसे तो आप जब पंद्रह पंद्रह दिनों पे भी नीम खली सॉरी नीम ऑयल का इस्तेमाल करेंगे तो आप एक चम्मच एक लीटर पानी में आप डिज़ोल्व कर लीजिए। और अब तो मार्केट में वो सोप मिलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसा नीम ऑयल आ गया है। तो आप चाहें तो वही एक चम्मच आप डिज़ोल्व करके और पूरी पत्तियों को नहला दिया करिए पंद्रह पंद्रह दिनों पे, तो इस ये प्लांट बिल्कुल एकदम अच्छे से चलेगा। अब इस प्लांट के प्रोपोगेशन की बात अगर कर ली जाए तो ये बहुत अच्छे से कटिंग से प्रोपोगेट हो जाता है। आप इसकी जैसे ये प्लांट आप जो देख पा रहे हैं ये वाला प्लांट, तो इसमें से भी आप कटिंग ले सकते हैं। आप देखिए जैसे ये है, ये वाला, ये डंडी है, इसमें से आप कटिंग ले सकते हैं। कोई भी एक नोड आप मिट्टी में लगा दीजिए तो वो एक नया प्लांट तैयार हो जाता है।
और ये देख लिया करिए कि उसमें कलियाँ ना हो। देखिए इस वाले प्लांट में तो कली है, इसमें से नहीं लिया जा सकता है। जिसमें कलियाँ ना हो उस प्लांट उस डंडी को आप ले लीजिए और बालू में भी लगा देंगे तो भी ये बहुत अच्छे से चल जाता है। और जब इसमें जड़ें आ जाएं तो आप मिट्टी में, गमले में मिट्टी वेल ड्रेन वाली बना करके आप लगा दिया करिए। dahlia के प्लांट का प्रोपोगेशन बहुत ही आसान होता है और बहुत अच्छे से ये बालू में लग जाती हैं। तो आप इनकी कटिंग को बालू में लगा दीजिएगा और तो उसमें जब भी जड़ें बन जाएं तो आप नए प्लांट, उससे कई प्लांट्स तैयार हो सकते हैं एक प्लांट से। वैसे आप इसकी ऊपर से पिंचिंग करें तो वो भी आप चाहें तो लगा सकते हैं। वैसे मैं इस प्लांट में किसी भी प्लांट में पिंचिंग नहीं की हूँ। ये मेरे पूरे प्लांट वैसे ही हैं जैसे मैं लाई थी लगा दी और उसके बाद से मैंने कोई इसमें पिंचिंग नहीं की। पिंचिंग कर देने से फ्लावर हमें लगता है कि थोड़े छोटे हो जाते हैं और पिंचिंग करने इसके साथ ही साथ आप जब प्लांट को ऐसे का ऐसे ही रहने देते हैं, वो अपने तरीके से बढ़ता है, तो हर नोड में आप देखेंगे, आप जैसे इस प्लांट को ही देख लीजिए तो देखिए ये ये एक बड़ा फूल आएगा, इसके साइड साइड से देखिए ये दो कलियां लगी हुई हैं और इसके नीचे भी जो नोड आएगी ये वाली, तो इसमें भी कलियां लगती हैं ये दोनों साइड से। तो ऐसा नहीं है कि ये ब्रांच भर जाए नहीं जाएगा, ये भी भरेगा। और इसमें पिंचिंग की कोई ऐसी बहुत ज़्यादा मतलब मैं तो नहीं करती हूँ। तो आपने अब तक अभी dahlia का कोई भी प्लांट नहीं लगाया हो तो आप नर्सरी से जा कर के इतने प्यारे प्यारे इसमें कलर आते हैं, तो आप इस समय अगर भी लगाएंगे तो आपके यहाँ भी दिसंबर सॉरी फरवरी लास्ट में या मार्च में अच्छे से फ्लावरिंग होने लगेगी, तो आप चाहें तो ला के लगा सकते हैं और ज़रूर लगाना चाहिए। विंटर का एकदम बहुत ही पसंदीदा मेरा ये फ्लावर प्लांट है और आपको dahlia का प्लांट ज़रूर लगाना चाहिए अपने विंटर गार्डन में। तो इसी के साथ मैंने लगभग आपको dahlia के प्लांट से रिलेटेड पूरी जानकारी दे दी है। तो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।